नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामो हरे रामो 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 हरे हरे। सभी भक्तों का स्वागत है आज के भागवत कथा में। तो हमने जो है कल चर्चा किया कैसे भगवान वराहदेव ने जो है हिरण्याक्ष का वध किया, और कल हमने तकरीबन 26 श्लोकों तक चर्चा कर लिया था इसके बारे में, और अभी हम चर्चा उसमें आगे करेंगे। तो यहाँ पे आ, बताया जा रहा है श्रीमद् भागवतम के हम लोग 19वें अध्याय में हैं, किलिंग ऑफ डीमन हिरण्याक्ष। तो इसके पश्चात जो है अगला भाग आने वाला है 27 से 32 श्लोक में ब्रह्मा जी जो हैं वो प्रार्थना कर रहे हैं भगवान से, वो वर्णन किया गया है। और फिर 33 से 36 श्लोक में कि भगवान की जो लीलाएं हैं उनका महात्म्य बताया गया है, विशेष रूप से ये जो उन्होंने लीला की थी हिरण्याक्ष को वध करने की। और जो 37 और 38 श्लोक है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन दोनों श्लोकों में फल स्तुति बताया गया है। तो जब भी हम कुछ करते हैं तो उसके साथ फल स्तुति मिलता है। तो यहाँ पे ये विशेष रूप से फल स्तुति बताया गया है कि कोई सुनेगा इसको तो उसको क्या जो है फल मिलने वाला है। तो जैसे हम सबने वरदेव और हिरण्याक्ष की पूरी कथा सुनी है, तो उसके हर शास्त्र अध्याय के अंत में ऐसा भगवान जो है कृपा करते हुए श्रोतागण को जो है फल देते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण फल है, आप सुनेंगे तो उससे काफी आप जो है उत्तेजित हो जाएंगे और आपको लगेगा अच्छा हुआ जो है हमने ये कथा सुनी। तो <clears throat> 26 श्लोक का तात्पर्य पे हम चर्चा कर लेते हैं। छब्बीसवें श्लोक में बताया जाता है कि कैसे उनका अंत हो गया और कैसे वो पेड़ के समान गिर पड़े। तो यहाँ पे <clears throat> प्रभुपाद जी तात्पर्य में 26वें श्लोक में बता रहे हैं कि भगवान के लिए एक दानव को मारना एक पल का कार्य है। हाँ, उस एक पल से भी कम समय में जो है भगवान दानव का अंत कर सकते हैं। और दानवों के साथ साथ प्रभुपाद स्पष्ट कर रहे हैं हिरण्याक्ष को मिलाते हुए, अर्थात कोई भी दानव को अंत करना जो है कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन भगवान ने भी प्रश्न आता है काफी समय पहले क्यों नहीं मारा? क्योंकि प्रभुपाद लिखते हैं कि भगवान चाहते थे जो हिरण्याक्ष है वो अपनी पूरी शक्ति दिखाए और पूरा अपना जादू टोना दिखाए और पूरी तरह से जो उसके पास मायावी शक्ति थी वो पूरा प्रदर्शन करे, पूरी शक्ति दिखाए, उसके बाद मैं उसको अंत करूंगा। तो भगवान चाहते थे कि ये जो जो राक्षस है वो अपना पूरा शक्ति का प्रदर्शन करे, उसके बाद मैं अंत करूंगा। तो ये भगवान की लीला थी।
तो बोलते हैं इतना सब करने के बाद भी वो जो है भगवान ने उनका अंत कर दिया। तो और वो भी कैसे अंत किया? प्रभुपाद लिखते हैं छब्बीसवें श्लोक के अंत में एक थप्पड़ मारा। हाँ उन्होंने कैसे अंत किया? प्रभुपाद लिखते हैं सिंपली बाय वन स्लैप, सिर्फ एक थप्पड़ मारा। उनके जो दूसरा, उनके वरदेव के हाथ नहीं है, वरदेव के चारों पैर ही हैं, क्योंकि वरह जो होते हैं, जो सुअर होते हैं, उनके हाथ नहीं होते, उनके चार पैर होते हैं, और उसी से वो गदा पकड़ के जो है युद्ध कर रहे थे। तो पैर से ही एक झापड़ मारा जिससे उसका अंत हो गया। तो ये बता रहे हैं प्रभुपाद कि भगवान देखिए कितने शक्तिशाली हैं, उनके लिए सबसे शक्तिशाली दानव को भी अंत करना जो है एक जो है एक पल का काम है। अभी सत्ताईसवें श्लोक में बोलते हैं <clears throat> जैसे उसका मृत शरीर देखते हैं तो वो सब ब्रह्मा और सारे देवतागण आ जाते हैं <clears throat> और ये बोलने लगते हैं इसका वहां बहुत भाग्य है। क्यों बहुत भाग्य है? क्योंकि ये भगवान का दर्शन करते हुए इसका अंत हो गया। हाँ, तो ये देखिए बहुत जरूरी चीज है कि जितने भी दानव हैं उन सबको मुक्ति मिली। क्यों? मुक्ति मिलने का उद्देश्य ये था, कारण ये था कि वो भगवान को देखते हुए उन्होंने शरीर त्यागा। प्रभुपाद बोलते हैं <clears throat> कि उसका जो चेहरे का चमक था वो जो है खत्म नहीं हुआ था। वास्तविक रूप में जब है आत्मा शरीर छोड़ देती है तो शरीर में जो चमक होता है वो पूरा तरह से चला जाता है। तो इसके शरीर से जो है वो चमक क्यों नहीं गई थी? तो प्रभुपाद बोलते हैं क्योंकि हिरण्याक्ष को भगवान ने स्पर्श किया था। तो भगवान का स्पर्श होने के कारण जो है ये जो है इतना मृत्यु के बाद भी उसमें प्रकाश दिख रहा था, उसमें चेहरे पे उसका शरीर का जो ओज था, तेज था, वो बना था। तो प्रभुपाद लिखते हैं जब तक आत्मा रहती है तब तक शरीर में तेज रहता है, और जब आत्मा छोड़ देती है तो शरीर का पूरा तेज खत्म हो जाता है। <clears throat> लेकिन उनके सामने साक्षात भगवान थे और उनका संपर्क होने के कारण उनके शरीर में फिर भी तेज बना रहा। तो फिर प्रभुपाद लिखते हैं कि जिस जो भी व्यक्ति भगवान को देखता है अपना शरीर अंत करते समय तो वो बहुत भाग्यशाली माना जाता है। हाँ, तो अभी ये चीज ब्रह्मा जी बता रहे हैं, ब्रह्मा जी प्रार्थना करते हुए बोल रहे हैं सत्ताईसवें श्लोक से। तो वही चीज कृष्ण भगवान गीता में भी बताते हैं कि अगर अंत काल में कोई भक्त हमें याद करता है, कृष्ण भगवान बोलते हैं अंत काले च मामेव स्मरण मुक्ता कलेवरम, कि अंत काल में कोई भक्त मुझे याद करता है तो वो जो है भगवत धाम प्राप्त करता है। तो अभी हमारे लिए जानना ये महत्वपूर्ण मुद्दा है कि हो सकता है कि हम याद नहीं कर पाए, क्योंकि मृत्यु के समय हमारी जो है शारीरिक परिस्थिति बहुत भयंकर होती है, हमें बहुत ज्यादा दर्द हो रहा होता है, तो ऐसे समय में हम याद नहीं कर पाएंगे शायद भगवान को। लेकिन अगर हमने भक्ति की होगी तो हमारे साथ सारे भक्तगण रहेंगे और वो कीर्तन कर रहे होंगे, और अंतिम समय जब हमारा आत्मा शरीर छोड़ने वाली होगी तो भक्तों के कीर्तन करने से हमें ये फल मिलेगा कि अंतिम समय में हम भगवान का श्रवण कर रहे हैं, भगवान के बारे में सुनते हुए, हरिनाम सुनते हुए हम शरीर त्याग रहे हैं। तो ये चीज बहुत मुख्य है। मैंने बहुत सारे भक्तों के जीवन में देखा है, भले वो स्तोक कृष्णा थे, भले ही वो राधा शालिनी माता जी है, जो मेरे सामने इन सब लोगों ने अपने प्राण त्यागे, तो उनकी परिस्थिति ऐसी नहीं थी कि <clears throat> वो भगवान का नाम ले सके, लेकिन जो भक्तगण थे वो एकत्रित होकर जोर से हरिनाम कर रहे थे। और जैसे बताया जाता है कि भले ही वो भक्त आंख बंद होगा, देख नहीं रहा होगा, लेकिन सुनने की शक्ति, ये मेडिकल साइंस भी इस बात को स्वीकारता है कि सुनने की जो शक्ति है वो मृत्यु के समय तक रहती है। तो अंतिम समय तक सुनने की शक्ति रहती है। तो अंतिम समय तक जो है अगर हम हरिनाम दे रहे हैं तो उससे वो हरिनाम सुनते हुए शरीर त्यागते हैं और भगवत धाम प्राप्त करते हैं। इसलिए हम लोग का जो गिफ्ट शॉप में या किसी भी इस्कॉन सेंटर में जाएंगे तो हरे कृष्णा प्रभुपाद का धुन का वो रहता है जो इलेक्ट्रिक पे चलता है और बैटरी वाला भी है अवेलेबल, तो वो आप कंटिन्यूअस लगा दें तो वो कंटिन्यूअस चलता रहता है। तो ये बहुत अच्छा है, किसी का अंतिम समय आने वाला हो, किसी के परिवार में या जो है रिश्तेदारों में, तो ये उनको भेंट देना चाहिए और उनको बोलना चाहिए ये कंटिन्यूअस चलाते रहिए। और अगर वो भक्त भाग्यशाली रहा तो अंतिम में अगर भगवान का हरिनाम सुनते हुए जाएगा तो भगवत धाम जा सकता है। तो ये सत्ताईसवें श्लोक में बताया गया है। तो यहाँ लिखा है कि फोर फुट, तो जैसे मैंने बताया वरदेव के हाथ नहीं है, तो यहाँ पे प्रभुपाद लिखते हैं फोर फुट, मतलब उनके सामने वाले जो पैर थे उससे जो है उनको स्पर्श मिला। तो बोलते हैं यही चरणों के लिए जो योगी हैं वो पूरा जीवन जो है ध्यान करते रहते हैं, और ये है इतना भाग्यशाली है कि उनको इन्हीं चरणों का स्पर्श हो गया जिससे उनका उद्धार हो गया करके, ऐसे करके ये अट्ठाईसवें श्लोक में वर्णन किया गया है। <clears throat> और बोलते हैं दीति का जो पुत्र था तो वो जो है आपको दर्शन करते हुए उसने अपना शरीर त्याग दिया। तो प्रभुपाद लिखते हैं <clears throat> कि ये जो योगी होते हैं और ये सब हमेशा ध्यान करते रहते हैं, जिससे उनका उद्देश्य क्या है भगवान के चरणों का ध्यान करने का। प्रभुपाद लिखते हैं perform meditation is to get rid of this material body.
Get rid of this material body का मतलब है कि वो चाहते हैं बस ये जो शरीर है, इसका मैं त्यागूं और मैं भगवत धाम प्रवेश कर सकूं। तो ये बार बार दोहराया गया है, ये पूरे इसमें वापस से आएगा यही बात कि कैसे जो है भक्ति करने का उद्देश्य है भगवत धाम प्राप्त करना और जन्म मृत्यु के चक्कर से बाहर निकलना। तो अभी ब्रह्मा जी बोलने लगते हैं, ये दोनों जो हैं भगवान के पार्षद थे और उनको श्राप मिला था, इसलिए वो दानव के शरीर में आए थे और वो कुछ जन्मों के बाद वापस से अपने स्थान पे पहुंच जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, ये जो शिशुपाल अभी हिरण्यक्ष हिरण्यकशिपु है, रावण दंतवक्र है, रावण और कुंभकर्ण है, और बाद में शिशुपाल और दंतवक्र। तो ये तीन जन्म होने के बाद दोनों जो है ये जय विजय, इन तीन जन्मों के बाद, और अंतिम जन्म है शिशुपाल और दंतवक्र का कृष्ण लीला में, उसके बाद वापस से जय विजय का उनको पदवी मिल जाता है, वापस भगवत धाम चले जाते हैं। सिर्फ तीन जन्म के लिए वो यहाँ दानव बनकर आते हैं। तो यही चीज ब्रह्मा जी यहाँ उनतीसवें श्लोक में वर्णन कर रहे हैं। <clears throat> फिर तीसवें श्लोक में बोलते हैं, यहाँ पे वो भगवान वराह का स्तुति कर रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि आप सब यज्ञ के भोक्ता हैं और आपने वराह का रूप लिया है जो शुद्ध सत्व है और आप पूरी सृष्टि को संभालते हैं। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आपने इस राक्षस का भी उद्धार किया है और उसके लिए आपको बहुत मेहनत नहीं करना पड़ा, आपके कमल जैसे चरणों से स्पर्श किया और उनका उद्धार हो गया। तो यहाँ पे प्रभुपाद जी बताते हैं <clears throat> भौतिक जगत तीन गुणों से बना है, सत्व, रजो, तमोगुण। आध्यात्मिक जगत में तीनों गुण नहीं है। आध्यात्मिक जगत क्या है? शुद्ध सत्व, प्योर गुडनेस, प्रभुपाद लिखते हैं। और भौतिक जगत में रहते हुए भी हम शुद्ध सत्व में रह सकते हैं। हम जितना समय भगवान के संपर्क में रहेंगे, भगवान के हरिनाम, भगवान की कथा, भगवान की सेवा, तब हम शुद्ध सत्व में रहते हैं। यहाँ तक कि उसमें सत्व, रजो, तमोगुण तीनों का प्रभाव नहीं होता। तो जो आध्यात्मिक जगत शुद्ध सत्व से बना है, हम लोग बंबई में रह के भी शुद्ध सत्व में रह सकते हैं भगवान के संपर्क से। तो सत्वम विशुद्धम, ये संस्कृत शब्द है प्योर गुडनेस का, प्रभुपाद तात्पर्य में बता रहे हैं। तो अभी इसमें बताते हैं कि शुद्ध जीवन से भगवान प्रसन्न होते हैं। ये अंतिम में लिख रहे हैं तीसवें श्लोक के परपट में, लास्ट पैराग्राफ के चार पांच लाइन पहले है। प्रभुपाद बोलते हैं purified life is meant to please the Lord. मतलब हमारा जब शुद्ध जीवन रहेगा तो शुद्ध जीवन का उद्देश्य क्या है? भगवान को प्रसन्न करना। और फिर बोलते हैं हर यज्ञ जो भी होता है तो उससे All sacrifice performed in purified life are called Krishna consciousness. तो अभी ये कृष्ण भावनामृत की परिभाषा बता रहे हैं प्रभुपाद। कृष्ण भावनामृत की परिभाषा क्या है कि आप जो भी कार्य करते हैं शुद्ध चेतना से, तो वो कृष्ण भावनामृत कहलाई जाती है। यहाँ पे सेक्रीफाइस या यज्ञ बोला गया है, तो संकीर्तन यज्ञ है या सेवा का यज्ञ है या श्रवण का यज्ञ है। अगर हम शुद्ध चेतना से कोई भी कार्य करते हैं तो देखिए ये बहुत जरूरी है भक्तों के लिए जानना है कि हम बहुत सारे कार्य कर रहे हैं आध्यात्मिक जीवन में, लेकिन शुद्ध चेतना से करेंगे तो वो कृष्ण भावनामृत कहलाता है। फिर तीसवें श्लोक में जो है ये हम सब साथ में चर्चा कर सकते हैं, क्योंकि इस श्लोक में एक बहुत मुख्य जो है शब्द आ रहा है जो मैं आप लोग सबके साथ विस्तार में बताऊंगा आप लोगों को। तो ये थर्टी फर्स्ट श्लोक है। मैत्रेय उवाच एवं हिरण्याक्षम असया विकर्मम स साद्वैत्व हरिर आदिशुकर जगाम लोकाम स्व अखंड उत्सवम समेधिता पुष्कर विस्तराद्भिः। तो यहाँ पे देखिए भगवान को जो है हरि करके संबोधित किया गया है और आदि सुकर, आदि सुकर का प्रभुपाद जी तात्पर्य में बताएंगे कि ये जो है सुअर वरह के रूप में आए हैं, पर ये सभी जो है सुअरों के स्तोत्र हैं। Origin of the boar species Prabhupada लिखते हैं। और जो सबसे मुख्य शब्द है वो है अखंड उत्सवम। अखंड उत्सवम मतलब जो है अनइंटरप्टेड फेस्टिवल। तो ये बताया गया है कि भगवान जो है अपनी लीला करने के बाद, हिरण्याक्ष को अंत करने के बाद कहाँ चले गए? अपने धाम चले गए। उस धाम का यहाँ पे वर्णन किया गया है जगम लोकम। जगम लोकम मतलब return to his own abode, अपने लोक चले गए। और वो लोक क्या है? अखंड, अखंड उत्सवम। अखंड उत्सव मतलब वहां पे उत्सव ही उत्सव होता रहता है, एक उत्सव के बाद दूसरा उत्सव, ऐसे उत्सवों का जो है कोई अंत नहीं है। ये है आध्यात्मिक जीवन। और अगर हम भगवान को बीच में केंद्र रख के अगर हम भक्ति करते रहें तो हम भी उत्सव मना सकते हैं। मैंने जो है एक बार पूरा आ, पूरे साल में हमारे देखा जाए तो हर महीने में हमारा एक ना एक उत्सव आ जाता है। तो अगर आप देखें हम लोग का जनवरी से चालू होता है, अगर भक्त भी चाहें, हम तो गोपीनाथ में जाके पूरे उत्सव मनाते हैं, लेकिन अगर कोई अपने प्रोग्राम में बनाना चाहता है, घर में बनाना चाहता है, तो देखिए मैंने पूरा लिस्ट बनाया था। जनवरी में पुष्प अभिषेक होता है मंदिर में, फरवरी में नित्यानंद त्रयोदशी, मार्च में गौर पूर्णिमा, अप्रैल में रामनवमी, मई में नरसिंह चतुर्दशी, जून में जो है रथ यात्रा आ जाता है, जुलाई में जो है सबसे मुख्य जो गुरु पूर्णिमा आता है, जो हमने भी बनाया सनातन गोस्वामी का, और बाकी छह आचार्यों का तिरोभाव आता है। अगस्त महीना जन्माष्टमी, और <clears throat> जुलाई में अगर चाहिए तो हम जो है बलराम जयंती भी मना सकते हैं। फिर अगस्त में आ गया जन्माष्टमी, सितंबर में मैं आ गया राधाष्टमी, अक्टूबर में जो है गोवर्धन पूजा आता है, प्रभुपाद का तिरोभाव आता है। नवंबर महीना पूरा कार्तिक महीने में जाता है, कार्तिक का पूरा मास आता है। और दिसंबर महीना जो है क्रिसमस और राधानाथ महाराज का जन्मदिन आता है। तो अगर आप देखें पूरे के पूरे बारह महीनों में उत्सव ही उत्सव है। और कई कई जगह पे तो प्रोग्राम ऐसे होते हैं कि एक्चुअल जन्माष्टमी होने के जो है एक हफ्ते पहले जन्माष्टमी मनाते हैं, एक हफ्ते बाद जन्माष्टमी मनाते हैं। तो ऐसे जन्माष्टमी जो है वो एक महीना पहले और एक महीना बाद चलता ही रहता है ऑल ओवर बॉम्बे में, दूसरे सैटेलाइट सेंटर में भी। तो यहाँ पे बताया गया है अखंड उत्सवम। तो ये है आध्यात्मिक जगत जहाँ पे हम जाने की सोच रहे हैं। अगर हम भौतिक जगत में रह के उत्सव पे उत्सव कर सकते हैं तो सोचिए भगवत धाम में कितना उत्सव होगा। और अगर हम भौतिक जगत में भी पूरी तरह से हमारा मन इसमें है कि हम भगवान का स्तुति करना चाहते हैं, भगवान का गुणगान करना चाहते हैं, भगवान की हरिकथा हरि कीर्तन करना चाहते हैं, तो देखिए उत्सवों की कमी नहीं है। सब लोग अपने घर में मना सकते हैं उत्सव, सब लोग जो हैं दूसरे भक्तों को बुला सकते हैं, मंदिरों में जा सकते हैं, और उत्सव ही है। तो प्रभुपाद जी यहाँ बताते हैं, <clears throat> हाँ, ये इकतीस श्लोक के तात्पर्य चल रहा है कि वेदांत सूत्र में बताया गया है कि भगवान सब चीजों के स्तोत्र हैं। यहाँ तक कि सिर्फ वरह के ही नहीं या सूकर के ही नहीं, चौरासी लाख योनियां जो हैं वो सबके स्तोत्र वही हैं, इसलिए उनको आदि करके बताया गया है। आदि मतलब शुरुआत। तो प्रभुपाद बोलते हैं अर्जुन ने भी भगवान को आद्यम करके संबोधित किया गया है गीता में। ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी भी उनको आदि पुरुषम बोलते हैं। और गीता में दसवें अध्याय आठवां श्लोक में भगवान बोलते हैं कि मेरे जो है द्वारा पूरा भौतिक और आध्यात्मिक जगत निर्मित है और मेरे में से सब चीज प्रकट होते हैं। मत सर्वम प्रवर्तते, प्रभुपाद ऐसा बताते हैं। तो प्रभुपाद बोलते हैं कि जो भौतिक जगत में एक सुअर होता है तो उसको जो है आ, लोग एकदम आ, निम्न प्राणी मानते हैं, लेकिन भगवान को आदि सुकर बोला गया है। क्यों आदि सुकर बताया गया है? क्योंकि वो एक आम जो है आ, सूकर नहीं थे, आम जो है आ, ये नहीं थे, जानवर नहीं थे। और यहाँ तक कि बताया जाता है कि ब्रह्मा और सारे देवतागण जो है आके उनकी स्तुति करने लगते हैं। तो यहाँ बताते हैं for the sake of killing the miscreants and saving the devotees. तो देखिए भगवान गीता में स्पष्ट किए हैं कि मैं क्यों अवतरित होता हूँ, मेरा आने का उद्देश्य क्या है, परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम। तो ब्रह्मा जी और देवताओं को बचाने के लिए और दुष्टों को मारने के लिए, तो किस दुष्ट को मारा? हिरण्यक्ष को मारा। तो प्रभुपाद बताते हैं गीता की बात को भी भगवान ने सही बताया। और फिर बताते हैं कि भगवान जो है अपने धाम में चले गए। इसका मतलब ये है कि हर भगवान के अवतार का अलग अलग धाम है। अलग अलग धाम है मतलब जब हम वैकुंठ लोक की बात करते हैं तो प्रभुपाद लिखते हैं millions of Vaikuntha planets are there, अर्थात लाखों करोड़ों की संख्या में जो है वैकुंठ में अलग अलग जो है ब्रह्म अलग अलग ये हैं, लोक हैं। अब कई लोग जो वराहदेव की पूजा करते हैं तो वो लोग वराह के लोक में जाते हैं, कई लोग नरसिंह देव की पूजा करते हैं वो नरसिंह देव के लोक जाते हैं। तो भगवान के ऐसे बहुत सारे अवतार हैं, हमें भागवतम में से जितने हमने अवतार सुने हैं उनका हमें जानकारी है। पर शास्त्र ये बताता है कि जैसे समुद्र की कितनी लहरें हैं तो कोई गिन नहीं सकता कितनी लहरें आती है, उसी प्रकार से भगवान के कितने अवतार हैं कोई गिन नहीं सकता। अनंत कोटि अवतार हैं भगवान के, तो अनंत कोटि उधर जो है वैकुंठ के अलग अलग लोक हैं, तो उसका वर्णन किया गया है। तो बोलते हैं भगवान वहां पे रहते हुए यहाँ पे भी लीला करते हैं। तो जब यहाँ लीला हो रही है तो भगवान वराहदेव जब यहाँ पे थे तो वैकुंठ लोक में भी भगवान जो वराहदेव है वहां पे थे, वहां पे भी वो लीला कर रहे थे। तो कैसे दोनों जगह पे वो प्रकट रहते हैं तो उसका वर्णन करते हैं। प्रभुपाद बोलते हैं जैसे सूर्यदेव, जो सूर्यदेव होता है वो अपने सूर्यलोक में तो है ही, लेकिन सूर्यलोक के साथ साथ जो है प्रकाश के रूप में पूरे पृथ्वी पे भी जो है विद्यमान रहते हैं। तो जब एक सूर्य में इतनी शक्ति है कि वो दोनों जगह विद्यमान रह सकते हैं, अपने लोक में भी और पूरे पृथ्वी पे भी और बाकी सब जगह पे भी, तो उसी तरह से बताया जाता है भगवान भी वैकुंठ लोक में भी रहते हैं और यहाँ पे भी लीला करते हैं। अच्छा, अभी प्रभुपाद ये उत्सव का दूसरा मतलब बता रहे हैं। एक तो हमने सुना अखंड उत्सव, उत्सव मतलब जो है <clears throat> translation में आ, बताते हैं फेस्टिवल, लेकिन यहाँ पे प्रभुपाद जो है तात्पर्य में एक और मतलब बता रहे हैं, और उत्सव मतलब प्लेजर, आनंद। तो एक और मतलब ये होता है कि जब आध्यात्मिक जगत में जाते हैं तो अखंड आनंद की प्राप्ति होती है और आप हमेशा जो है उधर आप खुशी में रहते हैं। तो some function takes place to express happiness, it is called utsav. तो बोलते हैं हम कुछ भी कार्य करें जिससे हमें आनंद आए तो उसे उत्सव बोलते हैं। और complete happiness is present in Vaikuntha, Prabhupada लिखते हैं। तो जो हम वैकुंठ लोक जाने की कोशिश कर रहे हैं वो वैकुंठ लोक में जो है असीमित रूप से आनंद है, और वही आनंद हम यहाँ पे भी प्राप्त कर सकते हैं अगर हम वैकुंठ के हिसाब से अपना जीवन व्यतीत करें। अर्थात हम अपना मन, इंद्रियां और हमारा पूरा जीवन जो है भगवान के संपर्क में रखेंगे तो हमें भी ये अखंड उत्सवम जीवन में हमें प्राप्त होगा। तो यहाँ प्रभुपाद अंत करना है कि अवतार का परिभाषा क्या है। भगवान अवतरित होते हैं तो बोलते हैं अवतार शब्द का मतलब है वन हु डिसेंड्स, अर्थात भगवान जो आध्यात्मिक जगत से भौतिक जगत में आते हैं तो उसे बोलते हैं अवतार। तो अभी जो है मैत्रेय ऋषि बोल रहे हैं कि मैंने आपको वरदेव का कथा बताया जो मैंने अपने गुरु से सुना। देखिए मैत्रेय ऋषि जो है पूरे विदुर जी को कथा सुनाए और कथा सुनाने के बाद बोल रहे हैं कि मैंने आपको ये पूरा कथा सुनाया, लेकिन मैंने भी जो है वास्तविक रूप में अपने गुरु से सुना है। तो प्रभुपाद बोलते हैं to accept a bonafide the system of parampara और receiving the transcendental message in disciplic succession. तो आ, <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण ये चीज है प्रभुपाद बता रहे हैं कि हमें परंपरा में ज्ञान प्राप्त होना चाहिए, और उसको परंपरा को अंग्रेजी में आप डिसाइपलिक सक्सेशन बोलते हैं। तो ये ज्ञान भागवत का या भक्ति का हमें परंपरा में मिलेगा, तभी उसमें जो है पूरी आध्यात्मिक शक्ति बनी रहती है। तो प्रभुपाद लिखते हैं कि जब तक हमें प्रमाणिक गुरु से ज्ञान नहीं मिलेगा, the statement of an acharya और preceptor can not be valid. मतलब कोई कथा बोल भी रहा है लेकिन वो अगर वो परंपरा में नहीं आ रहा है तो प्रमाणिक नहीं है करके प्रभुपाद बता रहे हैं। तो हिरण्यकश्यप का पास बहुत जो है शक्ति थी, लेकिन भगवान के सामने वो एक गुड़िया और गुड्डे के समान है, या जैसे बोलते हैं ना डॉल, बच्चे लोग खेलते हैं कई बार गुड्डा गुड़िया से और खेलते खेलते तोड़ देते हैं। तो बोलते हैं भले ही हिरण्याक्ष में प्रभुपाद अंत कर रहे हैं ये कथा का, ये बोलते हैं बहुत सारी शक्ति थी लेकिन भगवान के लिए वो एक पुतले या गुड़िया के समान थे, गुड्डा गुड़िया के समान, और भगवान ने उसका अंत कर दिया। तो <clears throat> देखिए एक भागवत कथा में मैं सुन रहा था आ, कि सुदामा, हम लोग ने कृष्ण लीला में सुना है कि सुदामा कैसे दरिद्र थे दरिद्र थे लेकिन तब भी वो भाग्यशाली थे। तो दरिद्र होते हुए भी कोई भाग्यशाली हो सकता है, क्योंकि हम लोग को क्या लगता है दरिद्र है मतलब वो दुर्भाग्यशाली है। नहीं, ये बहुत दो बोलते हैं ना अलग अलग चीजें हैं। हमें लगता है जो धनवान है वो भाग्यशाली है और जो दरिद्र है वो दुर्भाग्यशाली है। ऐसा नहीं है। यहाँ बताते हैं सुदामा जो थे वो बहुत दरिद्र थे और दरिद्र होने के कारण हमें लगेगा कि वो दुर्भाग्यशाली थे, नहीं, लेकिन वो भाग्यशाली बने। क्यों? क्योंकि वो कृष्ण भगवान के सखा थे और बचपन में उन्होंने काफी समय कृष्ण भगवान के साथ बिताया और उनके भार्या, उनकी बीवी के कहने पे वो कृष्ण भगवान से द्वारका में मिलने जाते हैं और भगवान उनका भगवान उनका इतना आ, सेवा करते हैं, इतना ध्यान करते हैं कि भगवान जो हैं आ, उनको <clears throat> चरण धोते हैं। तो <clears throat> एक मिनट में आप लोग से एक कुछ सेकंड्स के लिए मैं आपका ब्रेक चाहूंगा, एक सेकंड। ही ना, सत्यनारायण प्रभु कॉल कर रहे हैं, क्या है जरा देख लो ना, बोलो मीटिंग में है। हाँ निकाल लो ऑपरेटर से,
अभी कहाँ ऑपरेटर चालू रहेगा।
भाई से बोल निकालने को। तो बताया जाता है कि आ, ये सुदामा की कथा में कि वो दरिद्र थे पर वो भाग्यशाली थे क्योंकि उनको कृष्ण भगवान का संग मिला था। तो हमारे जीवन में भी ऐसा हो सकता है, हमारे सबकी जो फाइनेंशियल सिचुएशन है, आर्थिक परिस्थिति है, किसी की अच्छी होगी, किसी की अच्छी नहीं होगी। एक minute, I don't want to speak to him, you don't bring the phone, I don't know, birthday wish करना चाहते थे, गेट लॉस्ट। तो यहाँ पे वर्णन किया गया है कि ये तो आ, कैसे आ, जो है सुदामा जो है उनमें एक और ये था कि उनमें थोड़ा अहंकार था। आचार्यगण बताते हैं क्या अहंकार था कि वो दरिद्र है। तो ये अहंकार होने के कारण कृष्ण भगवान जो है परमात्मा के रूप में सबके हृदय में निवास करते हैं। तो उनको ये समझ में आ गया भगवान को कि इनमें अहंकार है। तो उसका अहंकार का नष्ट करने के लिए, क्या अहंकार था कि मैं बहुत दरिद्र हूं, तो ये अहंकार नष्ट करने के लिए उन्होंने क्या किया, उनको पूरा बड़ा महल दे दिया। तो जब ये महल आ गया तो वो ये अहंकार नहीं बना पाए कि मैं दरिद्र हूं। तो यहाँ बताया गया है कि हम में हमारी भी आर्थिक परिस्थिति अलग अलग होगी, लेकिन अगर हम भगवान के संपर्क में हैं तो शास्त्र बताता है आप भाग्यशाली हैं।
तो हो सकता है हम अपने जीवन में बहुत सारा धन एकत्रित करें ना करें, लेकिन अगर हम कृष्ण के संपर्क में रहेंगे तो अवश्य हम जो है अपने आप को भाग्यशाली कहला सकते हैं और हम भगवान की पूरी कृपा प्राप्त कर पाएंगे। तो अभी यहाँ तैंतीस से छत्तीस श्लोकों में वर्णन आता है कि कैसे सूत भगवान की महिमा का वर्णन किया गया है इन चार श्लोकों में। तो बोलते हैं विदुर जी जब उन्होंने ये पूरी कथा सुनी तो वो बताया जाता है कि बहुत प्रसन्न हो गए और उन्होंने मैत्र ऋषि जो परंपरा में है उन्होंने उनसे पूरा सुना। तो प्रभुपाद लिखते हैं तात्पर्य में तैंतीस श्लोक के कि जब भी हम हरि कथा सुनते हैं इसमें एक दिव्य आनंद है। अभी हमें दिव्य आनंद मिल रहा है कि नहीं वो दूसरा प्रश्न है, पर प्रभुपाद यहाँ लिख रहे हैं कि ये जो हरि कथा हम सुन रहे हैं इसमें दिव्य आनंद है। और दूसरा यहाँ पे लिख रहे हैं दिव्य आनंद कब मिलेगा हमें? जब हम प्रमाणिक कथाकार से सुनेंगे। तो प्रमाणिक कथाकार कौन है? जो परंपरा में आ रहे हैं, उनसे अगर हम सुन रहे हैं तो हमें दिव्य आनंद की प्राप्ति होगी। तो प्रभुपाद स्पष्ट लिखते हैं यहाँ पे कि अगर हम अपने जीवन में एक प्रमाणिक गुरु को स्वीकार नहीं करेंगे तो हम भी कभी प्रमाणिक नहीं बन सकते। देखिए, प्रभुपाद अपने तात्पर्यों में बहुत सारी चीजें बता रहे हैं जो हमें ध्यान से समझना है। अगर हम अपने जीवन में प्रमाणिक गुरु को स्वीकार नहीं करेंगे तो हम भी जीवन पर्यंत प्रमाणिक नहीं बन पाएंगे। तो अगर हमें प्रमाणिक या बोनोफाइड बनना है तो उसके लिए प्रमाणिक गुरु स्वीकार करना चाहिए। तो बताया जाता है कि अगर हम एक जो अभक्त हैं उनके मुख से सुनेंगे यही हरिकथा, तो वो हरिकथा हमारा कल्याण करने के जगह हमारा नाश कर सकती है। तो उदाहरण देते हैं प्रभुपाद कि कैसे दूध बहुत पौष्टिक वाला होता है, दूध बहुत सेहत के लिए अच्छा होता है, लेकिन वो ही दूध किसी सर्प ने स्पर्श कर लिया हो तो जहर बन जाता है और उसके पीने से हमारी मृत्यु हो सकती है। तो प्रभुपाद बता रहे हैं कि जो अभक्त हैं वो अगर हरि कथा बता रहे हैं और आप गलती से उनसे सुनोगे हरि कथा, तो जो है हमारा आध्यात्मिक जीवन नष्ट हो जाएगा। तो हमें ध्यान रखना है, टीवी चैनलों में बहुत सारे टीवी चैनलों में बहुत सारे कथाकार चलते रहते हैं, तो किसी भी कथा आप सुनने बैठ जाओगे और वो प्रमाणिक नहीं है तो उससे जो है आपका भक्ति का नाश हो सकता है। यहाँ तक कि बताते हैं कि प्रभुपाद लिख रहे हैं, चैतन्य महाप्रभु ने सिखाया है, मायावादी भाष्य सुन ले होइलो सर्वनाश। तो मायावाद का भाष्य आप सुनोगे तो उसका सर्वनाश हो जाएगा। तो देखने से मालूम नहीं चलता, लगते हैं अरे ये भी साधु हैं, ये भी कितनी अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं। अगर आप वो सुनते रहोगे तो आपका आध्यात्मिक जीवन का नाश हो सकता है। यहाँ तक कि अगर आपको मनोरंजन के लिए आप बहुत सारी दूसरी चीजें सुनते जा रहे हो तो आप उनकी तरफ आकर्षित हो जाओगे, उतना आपका मन भक्ति से हट जाएगा। तो ये एक तुलना की गई है, ये चीज बताया गया है कि आप वहीं जाओगे जहां पे आपका मन रहेगा। तो जो जो चीज आप सुनते रहोगे आपका मन में वही आकर्षण रहेगा और आप उसी दिशा में जाओगे जीवन में। तो हमें ध्यान रखना है कि हम जो है क्या सुन रहे हैं। जो चीज हम सुनेंगे वैसे ही हमारी मनोवृत्ति बनेगी, वैसे ही हमारी इच्छा बनेगी, उस वैसी दिशा में हमारा जीवन जाएगा। तो अभक्तों से नहीं सुनना है, जो भी प्रमाणिक लोग है नहीं है उनसे नहीं सुनना है। इस्कॉन के जितने भक्त हैं वो सुन सकते हैं, आप प्रमाणिक हैं, बाकी किसी का भी गारंटी नहीं है। तो यहाँ पे प्रभुपाद बता रहे हैं, once one is associated with impersonalist, he can never understand the personal feature of the Lord and his transcendental pastimes. देखिए ये इतना खतरनाक चीज है, जैसे हम लोग भक्ति में जुड़ गए हैं, अगर कोई जिसको ज्ञान नहीं है आध्यात्म का और वो मायावादियों के साथ जुड़ जाए तो उसको शुरुआत से बताया जाता है कि भगवान का रूप नहीं है, भगवान का आकार नहीं है, भगवान का जो है, जब भगवान लीला करने आते हैं तो वो माया है, इसलिए उनको मायावादी कहते हैं करके प्रभुपाद बताते हैं। तो ऐसे लोगों के संग में अगर कुछ साल बिता दिए, उसके बाद कोई भक्त आके उनको कितना भी बोलने जाएगा कि भाई भगवान का रूप है, भगवान का आकार है, वो समझेंगे नहीं। वो यही मान के चलेंगे कि भगवान का निराकार रूप है। और जैसे प्रभुपाद ने पहले बताया गया है कि ये लोग जो है दानवों के समान होते हैं, मायावादी। लेकिन हमें ये सब में नहीं पढ़ना है। प्रभुपाद बताते हैं हमारा जीवन की सार्थकता होगी जब हम भगवान की हरिकथा सुनेंगे प्रामाणिक गुरु से। तो अगर ये कर रहे हैं तो हमारा जीवन सार्थक है करके बताते हैं। फिर चौंतीसवां श्लोक हम सब साथ में बोल सकते हैं। अन्येषां पुण्य श्लोकानां उद्धाम यसां सताम उपश्रित्या भवेन्मोधा शिवान सक्ष्या किम पुनः। तो बोलते हैं भगवान की हरिकथा इतनी शक्तिशाली है, वो तो सुनना ही चाहिए। शिवत्स्य अंकस्य किम पुनः, तो जैसे भगवान के हृदय पे, छाती पे शिवत्स का निशान है, तो उनकी कथा हमने सुननी चाहिए, तो बताते हैं। लेकिन उनके साथ साथ बताया जाता है सताम, सताम मतलब उनके भक्तों की कथा भी सुन सकते हैं। तो भक्तों की कथा भी उतनी ही शक्तिशाली है जितनी भगवान की कथा।
तो देखिए यहाँ पे प्रभुपाद जी स्पष्ट कर रहे हैं और इस श्लोक में मैत्रेय ऋषि जो है यहाँ पे सुतो गोस्वामी बता रहे हैं सौनक आदि गण को कि अगर हम भगवान की कथा सुन रहे हैं या भगवान के भक्तों की कथा सुन रहे हैं तो ये पूरा प्रमाणिक है, क्योंकि भगवान की भक्तों की कथा भी हमें उतना ही भक्ति में प्रेरित करेगी। तो प्रभुपाद लिखते हैं तात्पर्य में कि भागवतम मतलब भगवान और भगवान के भक्तों की लीला। तो भक्तों का वर्णन करते हैं प्रहलाद, ध्रुव, अम्बरीश और यहाँ तक कि पांडव। तो अभी पांडवों का जब वर्णन आता है तो हम लोग ने जैसे पहले स्कंद में सुना सातवें अध्याय में कि अश्वत्थामा को बंदी बनाए के लाया जाता है। और अश्वत्थामा ने क्या किया था? पांड पांडवों के पांच पुत्रों को जब सो रहे थे तो मार दिया था। देखिए, अब हमने कथा सुनी है, कितने महीने पहले पहला स्कंद हमने समाप्त कर दिया, फिर दूसरा स्कंद आया, तीसरा स्कंद के भी हम आधे पे हैं। पर हमें ये सोचना चाहिए कि भगवान ने अपने भक्तों की कितनी परीक्षा की। यहाँ तक कि जब अभिमन्यु मारे गए तो उसके बाद अर्जुन ने ये नहीं बोला कि अरे आप भगवान हो, आप जो है सब कुछ कर सकते हो, आपने मेरे पुत्र को क्यों नहीं बचाया। देखिए, उनका जो है पुत्र चला गया और उसके बाद ये वापस से दोहराया जा रहा है, उसके पूरे पांच पांडवों के जो पांच पुत्र थे सारों को जो है अश्वत्थामा ने मार दिया। तो पांडव महान भक्तों में आते हैं, लेकिन महान भक्तों की कैसे परीक्षा ली थी और वो कोई एक आम भक्त सोच भी नहीं सकता। उसके बाद भी वो भक्ति करते रहे, उसके बाद भी वो टिके रहे, उसके बाद भी वो प्रमाणिक रूप से जीवन के अंत तक उन्होंने सब कार्य किया। तो हम सोच नहीं सकते कितना दुख उन्होंने झेला है, कितना दर्द उन्होंने जो है उनको हुआ है जब उनके खुद के पुत्र मारे गए, लेकिन फिर भी उन्होंने भक्ति की। तो ये जो है हमें सीखना चाहिए कि हर परिस्थिति में जो है कम से कम श्रवण करते हैं तो हमें ये ज्ञात होना चाहिए कि भाई इतने महान भक्त थे, उन्होंने इतना जो है देखा है अपने जीवन में, उसके बाद भी भक्ति करते रहे। और फिर पैंतीसवें श्लोक में गजेंद्र का वर्णन आता है कि कैसे उन्होंने भगवान के चरणों में नमन किया और मगरमच्छ से भगवान ने उनको बचा लिया। तो प्रभुपाद तात्पर्य में लिखते हैं, एक जानवर अगर भक्ति करे तो वो भी भगवान के पास जा सकता है, लेकिन अगर एक देवता भगवान की भक्ति नहीं करता है तो वो भी भगवान के पास प्राप्त नहीं हो सकता, भगवान के पास नहीं पहुंच सकता। तो सबसे मुख्य चीज है भक्ति। अगर भक्ति है तो जानवर भी भगवत धाम जा सकता है, और भक्ति नहीं है तो देवता भी भगवान के संपर्क में नहीं आ सकते। तो ये जो है पैंतीसवें श्लोक का मर्म है। फिर छत्तीसवें श्लोक में वर्णन आता है, ये श्लोक हम साथ में चर्चा कर सकते हैं।
तमसुकार्दयम रजुभीर अन्य सरनेर्निभिः कृताजन कोनो श्वेत दुराधयम असाधुभिः दुराराध्यम असाधुभिः। देखिए, इस श्लोक में स्पष्ट बताया गया है कि भक्त क्या होते हैं और अभक्त क्या होते हैं। हाँ तो यहाँ पे बताया गया है <clears throat> कि श्रवण करने वाले और जो है भगवान को शरणागत होते हैं नर भी नर भी मतलब नर, हम जैसे मनुष्य हाँ और उनकी सेवा करते हैं, सेवत। अभी ये देखिए, दो लोगों का वर्णन किया गया सुर और असुर, भक्त, अभक्त हाँ। तो यहाँ पे जो आखिरी शब्द आया हुआ है वो है असाधु भी। असाधु मतलब जो भक्त नहीं है, अभक्त। वो क्या करता है? आराध्य नहीं करता, दूर आराध्यम। तो भक्तों और अभक्तों में क्या फ़र्क है? अभक्त कभी भगवान की पूजा नहीं करेगा, भगवान की सेवा नहीं करेगा, भगवान का नाम जप नहीं करेगा, भगवान की हरि कथा बिल्कुल नहीं सुनेगा। तो भगवान की हरि कथा चल रही होती है तो वो गलती से भी वहाँ नहीं आएगा। तो ये लक्षण बताता है कि वो क्या है? असाधु, वो अभक्त है। हाँ वो नास्तिकवादी व्यक्ति है या जैसे भी है। तो हम लोग ने कई श्लोकों में सुना है, विष्णुर भक्तो स्मृतो देवो। जो विष्णु के भक्त हैं, जो विष्णु की भक्ति करते हैं, स्मृतो देवो, उनको देव बताया जाता है। आसुरस तद विप्रया, और असुर कौन है जो उसके विपरीत है? तो इस श्लोक में उसी बात का पुष्टि की गई है कि कैसे असाधु भी जो असाधु होता है, जो अभक्त होता है, वो कभी भगवान का आराध्या नहीं करेगा, भगवान की पूजा अर्चना नहीं करेगा। और जो भक्त है वो उल्टा है, भक्त भगवान हमेशा भगवान की आराधना पूजा में लगा रहेगा। तो फिर प्रभुपाद लिखते हैं कि कोई भी व्यक्ति जिसका हृदय सरल है और जो कृतज्ञ है वो कृष्ण भक्ति करेगा और भगवान की सेवा करेगा। प्रभुपाद जी ये छत्तीसवें श्लोक के तात्पर्य में बता रहे हैं, जिसका भी हृदय सरल है और कृतज्ञ है, ये दो गुण बहुत ज़रूरी है। तो हृदय सरल है और कृतज्ञ है तो वो जो है अवश्य भक्ति करेगा। और जो नहीं कर रहे हैं वो लोग किसके समान है? चोर डकैत के समान है। क्यों चोर डकैत के समान है? क्योंकि उनको भगवान से सब कुछ मिल रहा है और लेकिन फिर भी वो भगवान की भक्ति नहीं करते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं भगवान को। तो प्रभुपाद लिखते हैं कि जो सूर्य की रोशनी हमें मिल रही है, हम लोग बिजली का इस्तेमाल करते हैं, अडानी को बिल भरना पड़ता है। हम लोग पानी इस्तेमाल करते हैं, बीएमसी को पैसा देना पड़ता है। लेकिन वास्तविक रूप में प्रभुपाद लिखते हैं छत्तीसवें श्लोक के अंत में कि सूर्य की रोशनी, चंद्रमा की रोशनी, जो हमें जल मिल रहा है, ये सब हमें मुफ्त में मिल रहा है। तो कौन दे रहा है? भगवान दे रहे हैं। तो एक व्यक्ति को जो है कृतज्ञ होना चाहिए और स्वीकार करना चाहिए कि भगवान हमें दे रहे हैं और भगवान की हमें अपनी पूरी तरह से भक्ति करनी चाहिए, इसका वर्णन कर रहे हैं। तो अभी आखिरी दो श्लोकों का क्रमांक आ रहा है। तो उस आखिरी दो श्लोक करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो आरएसएस जो एक संस्था है और यहाँ तक कि आ, आ, जो रामदेव जो कर रहे हैं और श्री श्री रविशंकर कर रहे हैं, तो इन सब का उद्देश्य एक ही है, हिंदुत्व जो है। ये लोग सब जो संस्थाएं हैं वो पूरी तरह से हिंदुत्व को ही जो है आगे बढ़ा रही हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है, उनको करना भी चाहिए, ये सबसे सर्व सभी लोगों के कल्याण का लिए है। और इससे और एक और चीज है, जिस अब हिंदुत्व में जब लोग आ जाएंगे तो फिर उनको उस स्तर से भक्ति के स्तर पे कि भगवान की सेवा पे लेके जाएं तो वो सबसे सर्वोत्तम होगा। तो क्या है कि अलग अलग संस्थाएं, अलग अलग लोग इसको चला रहे हैं, पर उनका उनका उद्देश्य एक ही है कि लोगों को जो है हिंदुत्व की ओर जोड़ें या उनको जो है आगे बढ़ावा दें। तो <clears throat> एक बार हमारे विदेशी भक्त जो है बांके बिहारी मंदिर में थे वृंदावन के। तो जब बांके बिहारी मंदिर में थे तो उधर के पुजारी ने कहा, अरे बहुत अच्छा से तुम माला कर रहे हो, तिलक लगाया है, कंठी माला पहने हुए हो, बहुत अच्छा, आप जीवन पर्यंत ऐसे भक्ति करो तो आपका जब जीवन अंत होगा तब जाके आप वृंदावन में हमारे जैसे पुजारी बन पाओगे। तो वो भक्त जो है आ, समझ नहीं पाया, तो वो भाग के गया प्रभुपाद के पास और प्रभुपाद को बोला, ये बांके बिहारी के मन पुजारी ने मुझे ऐसा बोला। तो प्रभुपाद ने बोला, तुम जाओ जाके उसको वापस बोलो कि वो पूरा जिंदगी भर वहां सेवा करेगा बैठ के, तो अगले जन्म में वो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में पैदा होगा और हिप्पी बनेगा और इस्कॉन के साथ जुड़ेगा। अर्थात प्रभुपाद का ये दृष्टिकोण था कि जो भक्ति में आ गए हैं और जो पूरा प्रचार कर रहे हैं वो जो है इतने सारे पंडित और पुरोहित से काफी बढ़कर है। तो एक उदाहरण दिया जाता है कि अगर हमें भूख लगी होगी तो हम भोजन का आनंद प्राप्त कर सकते हैं या प्रसाद का आनंद प्राप्त कर सकते हैं। तो सामने सामग्री है, सामने प्रसाद है, लेकिन उसको भोग करने के लिए, उसको आनंद उठाने के लिए हमें भूख होना बहुत जरूरी है। तो ये बहुत जरूरी है, हम सब जानते हैं जब हमें भूख लगता है तो हम खाने की चीजों का जो है आनंद प्राप्त कर पाते हैं। उसी प्रकार से हमारे जीवन में किसी भी परिस्थिति में हमें खुश होना हो तो उसके लिए हमारी चेतना जो है शुद्ध होना जरूरी है, हमारी चेतना अच्छी होनी जरूरी है। अगर चेतना हमारी अच्छी है तो हम हर परिस्थिति में भी आनंद उठा सकते हैं, हम खुश रह सकते हैं। जैसे हम भूखे हों तो हम भोजन का स्वाद उठा सकते हैं, वैसे अगर हमारी चेतना अच्छी हो तो हम हर परिस्थिति में भी खुश रह सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी उदाहरण दिया है कि जो है अपने हमारे दयाराम प्रभु जो कलकत्ता टेम्पल के प्रेसिडेंट हैं, वो कहानी सुनाते हैं कि जब फ्लड आ गया था मायापुर में और वो उधर के टेम्पल प्रेसिडेंट थे और समय नहीं था, कुछ ही समय में उनको जो है सब सामान ले जाना था छत पे, तो तुरंत उधर से सब गैया को लेके गए, जो उनका मुख्य मुख्य सामान था वो ले गए और सारे ब्रह्मचारी चढ़ गए छत पे और फ्लड आ गया। तो खाने के लिए वो सिर्फ कुरमुरा ले पाए थे अपने लिए और बाकी कुछ ले नहीं ऊपर नहीं ले जा पाए थे और कुछ भी नहीं था वहां पे। तो बताया जाता है दो दिन जो है, दो से तीन दिन सिर्फ कुरमुरा ही खाया था उधर भक्तों ने छत पे रह के, क्योंकि पूरा फ्लड था, नीचे उतर नहीं सकते थे। और फिर बताया जाता है वहां पे रेस्क्यू टीम आया था और उन्होंने चावल दाल दिया था और थोड़ी लकड़ी वकड़ी दी थी, जिससे उन्होंने बर्तन में सिर्फ लकड़ी डाल लगा के, आग लगा के चावल दाल पकाया। उस चावल दाल में नमक नहीं था, हल्दी नहीं था, सिर्फ चावल दाल सिर्फ उबला हुआ था। तो सिर्फ चावल दाल उबला हुआ तीन दिन के बाद उनको जब खाने मिला, क्योंकि तीन दिन तक सिर्फ वो कुरमुरा, कुरमुरा मतलब जो पफ्ड राइस होता है वो खाया था, तो वो बोलते हैं पहला निवाला खाते ही हमें ऐसा लग रहा था कि हम अमृत खा रहे हैं, अमृत का प्राप्त हुआ है चावल दाल जब मिला तो। तो देखिए ये कितना मुख्य चीज है कि हमारी क्या चेतना है उस पर बहुत निर्भर करता है। अगर हम लोग मंदिर में हो, प्रवचन सुनने के बाद नीचे खिचड़ी हो और खिचड़ी में नमक ना हो, हाँ, और ऐसा मसाला नहीं हो, सिर्फ उबाला हुआ है, तो हम लोग बोलेंगे ये क्या खाना दिया है। यहाँ तक कि मैं खुद शायद ऐसा बोल दूं, ये क्या भोजन दिया है, ये क्या प्रसाद आपने भगवान को कैसे अर्पण किया, ऐसा करके हम बोलेंगे। लेकिन जब कोई काफी समय भूखा हो तो फिर वो कितना आनंद उठा सकता है, एक सिर्फ चावल और दाल साथ में उबला हुआ होगा भी तो। तो उसी प्रकार से हमारे जीवन में हमको जो कुछ भी मिलता है, हो सकता है किसी के पास जो है सरल सा जीवन है, उसके पास दो जोड़ी कपड़े हैं, खाने के लिए सामान सा उसके पास प्रसाद है, भक्ति कर रहा है, पर उसमें भी वो संतुष्ट हो सकता है पूरी तरह से। और अगर वो संतुष्ट नहीं हो तो फिर बाद में उसके पास भले ही पूरी एक इमारत आ जाए, भले ही उसके पास बहुत सारा धन संपत्ति आ जाए, वो उसमें भी दुखी हो सकता है।
तो गिरिराज महाराज की जो बहन थी, गिरिराज महाराज के पिताजी बड़े लॉयर थे, उनके पास बहुत सारा धन था। और वो अपनी कथा बताते हैं कि कैसे उनकी बहन के पास तीन सौ पैंसठ कपड़े थे, तीन सौ पैंसठ। और तीन सौ पैंसठ कपड़े में से जो है वो साल में एक ही बार कपड़ा पहनती थी और फिर अगले साल उसका नंबर आता था। और उसका जन्मदिन था और जन्मदिन के दिन उसकी जो कपड़ी थी, कपड़ा नया था, उसको इस्त्री करते समय नौकर ने गलती से वो कपड़ा जला दिया, तो वो इतना रोने लग गई। तो गिरिराज महाराज छोटे से नवयुवक लड़के थे, वो बोले इतना रो क्यों रहे हो, इतने कपड़े हैं तुम्हारे पास, पहन लो, किसी को समझ में तो आएगा नहीं क्योंकि साल में तुम एक ही बार वो कपड़ा पहनते हो। लेकिन वो रो रही थी, बोले नहीं मुझे वही कपड़ा चाहिए जो मेरा जल गया। तो देखिए लोग किसी भी चीज को लेके दुखी हो जाते हैं। एक लेडी थी, उसने जो है अपने नाखून बड़े बड़े करके रखे थे और एयरपोर्ट पे थी और उसका सामान रखते समय उसका हाथ था और वो जो मदद करने वाला है, जो वजन कांटा से उठाता है, उसने सीधा रख दिया और उसका नाखून टूट गया। तो कई स्त्रियां होती है जो नाखून लंबे लंबे करते हैं और उसको फिर जो है एकदम राक्षसी जैसे लगते हैं वो लोग, लेकिन इतना लंबा किया था और टूट गया तो वहीं रोने लग गई। तो देखिए फालतू चीजों के लिए लोग इतना समय व्यर्थ करते हैं और उसके नुकसान होने पे और दुखी भी हो जाते हैं। तो आपको किस चीज पे खुश होना है वो आपकी चेतना पे निर्भर करता है। तो अगर आपकी चेतना अच्छी है तो आप हमेशा संतुष्ट रह सकते हैं, आनंदित रह सकते हैं। अभी सैंतीसवां श्लोक, ये सैंतीसवें और अट्ठाईसवें श्लोक में जो है वर दिया गया है कि ये हरि कथा जो है हमने खास वरदेव का सुना, उसका क्या वर मिलने वाला है। तो सैंतीसवां श्लोक सब साथ में पढ़ सकते हैं। यो वै हिरण्याक्षवधं महाद अद्भुतम विक्रीडितम कर्ण सुखार्तात्मना शृणोति गायति अन्मोदते अंजस विमुच्यते ब्रह्मन् वदादपि द्विज। तो इस श्लोक में देखिए हिरण्याक्ष वधम, हिरण्याक्ष का जो वध हुआ है तो ये महा अद्भुत कथा है। और इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि भगवान जो है आए थे और उन्होंने पृथ्वी को जो है जो है गर्भोदक सागर में से निकाला था। तो भगवान सूकर के रूप में आए थे, ये बताया गया है। सूकर आत्मना, आत्मना मतलब ये जो सूकर आए थे वो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान थे। अब ये जो कथा सुनेगा, सुनोती सुनेगा, गायंती जो इसका कथा सुनाएगा, या अनमोदते, अनमोदते का मतलब है कि जस्ट उसको आनंद भी आएगा। तो अगर हम सबने ये कथा सुना है और कथा सुनते समय हमें अच्छा भी लगा है, हाँ, या सुना भी है हमने या किसी ने बोला भी है, तो अनजसा मतलब उसी वक्त बताया जाता है क्या होता है, वो ब्रह्म हत्या से भी मुक्त हो जाता है। तो अंतिम लाइन में आता है विमुच्यते ब्रह्मवादत, मतलब उसने सबसे बड़ा पाप किया हो। तो हम सभी ने इस जन्म में अलग अलग पाप किए होंगे भक्ति में आने से पहले, और पूर्व जन्मों में हमने क्या क्या पाप किए होंगे हमें कुछ मालूम नहीं, और उस पापों के कारण हम जो है दुख भोग रहे हैं, तकलीफ में हैं। लेकिन ये श्लोक में विशेष वर्णन किया गया है कि अगर किसी ने ब्रह्म हत्या भी किया होगा तो ब्रह्म हत्या से भी उसको जो है मुक्ति मिल जाएगी। ये इस हरि कथा की शक्ति है। तो प्रभुपाद जी बहुत तात्पर्य में मुख्य चीज बताते हैं। तो पहला, ये सैंतीसवां श्लोक चल रहा है, जो भी भगवान की हरि कथा सुनता है वो साक्षात भगवान का संग कर रहा है। ये देखिए, बार बार ये चीज प्रभुपाद ने अपने तात्पर्य में बताया गया है। तो हमें समझना चाहिए जब हम ये हरि कथा सुन रहे हैं हम साक्षात भगवान के संग में हैं। फिर बोलते हैं कि जब हम भगवान के संग में हैं तो अपने आप हम सभी पापों से मुक्त हो जाएंगे। और सभी पापों में सबसे बड़ा पाप क्या है? प्रभुपाद लिखते हैं ब्राह्मण की हत्या, जो सबसे उत्तम पाप माना जाता है, सबसे बड़ा पाप माना जाता है भौतिक जगत में, उससे भी उद्धार हो जाता है जब हम हरि कथा सुनते हैं। तो एक ये वर मिल गया कि किसी ने बड़ा से बड़ा पाप भी किया हो तो वो जो है उससे हम मुक्त हो जाएंगे। अभी अड़तीसवां श्लोक, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। इस श्लोक में आठ वर है। कितने वर है? आठ वर। तो हमने पूरा कथा सुना है, तो अभी हम आठ वर क्या क्या मिलने वाले हैं हम सबको वो सुनते हैं। सब लोग साथ में श्लोक बोल सकते हैं। हेतान महापुण्यम अलम पवित्रम धन्यम व्यासम पदम आयुराशिसाम प्राणेन्द्रियाणाम युधि शौर्य वर्धनम नारायणो अंत्य गतिर अंग शृण्वताम। तो ये जो शृण्वताम, शृण्वताम मतलब श्रवण करता है, तो उसको आठ क्या फल मिलते हैं। पहला महापुण्यम। महापुण्यम का मतलब है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेरिट, असाधारण योग्यता। अर्थात सभी भक्तों को एक असाधारण योग्यता मिलेगी। योग्यता मतलब आप में कुछ गुण आना, लेकिन असाधारण मतलब बहुत ही शक्तिशाली आपको योग्यता मिलने वाली है अगर हम ये कथा सुनते हैं तो। दूसरा धन्यम, सबको पैसे की आकांक्षा है, तो यहाँ पे लिखा है कि जो ये हरि कथा सुनता है उसको धन भी मिलेगा। तीसरा, अगर कोई पदवी के लिए जो है लालायित है, पदम पोजीशन, वो भी मिलेगा।
चौथा, अगर किसी को यश चाहिए तो यश भी मिलेगा, यहाँ पे वर्णन किया है यशम। फिर किसी को दीर्घ आयु चाहिए, लंबा जीवन, तो यहाँ लिखा है आयुर, लॉन्ग लाइफ, वो भी मिलेगा। छठा, इंद्रियों में पूरी तरह से जो है शक्ति भी मिलेगी, आशीषाम, ये बताया गया है। और सातवां, जीवन पर्यंत में जब हम लोग पूरा संघर्ष कर रहे हैं तो प्राणे इंद्रिया जो है वर्धनम, तो वो बताया गया है कि हमारी इंद्रियों में हमेशा शक्ति बढ़ती रहेगी, ये भगवान की कथा सुनने से। ये सातवां फल है। और अंतिम फल बता रहे हैं नारायण अंत्य गति, जो भगवान की हरि कथा सुनता है तो वो अंत समय में भगवान को प्राप्त होता है, भगवत धाम जाता है। तो इसका तात्पर्य मैं फिर से सुनाऊं, शायद आप लोग को अच्छा लगेगा कि हमने इतना कथा सुना तो ये क्या फल मिल रहा है हमको। पहला, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेरिट, महापुण्यम, असाधारण योग्यता। दूसरा धन, तीसरा जो है पोजीशन या पदम, चौथा यश, पांचवा लंबी दीर्घायु, छठा इंद्रियों में शक्ति, सातवां हमारे पूरे जीवन में हमारे प्राण, हमारी इंद्रियों में वर्धनम, उसमें शक्ति बढ़ेगी, सातवां ये था। और आठवां नारायण अंतगति, कि अंत के जीवन के अंत में हम भगवत धाम प्राप्त करेंगे। तो अभी प्रभुपाद का तात्पर्य भी महत्वपूर्ण है, तो ये हम सुनते हैं। पहला प्रभुपाद बताते हैं कि जो भक्त होते हैं वो हमेशा भगवान की हरि कथा की तरफ आकर्षित होते हैं। तो अभी मैं इस हरि कथा में प्रभुपाद का जो तात्पर्य है इसमें जाने से पहले एक सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करूंगा। देखिए, अभी एक चर्चा चल रहा है, आ, मेरे कई मेन जो डिवोटीज हैं आईवेस में, उनसे चर्चा चल रहा है कि शायद अगस्त में लॉकडाउन खुल जाए तो उसके बाद हम भागवत कथा कब कर सकते हैं, मतलब आ, किस समय हम कर सकते हैं। तो जितने भी भक्तगण श्रवण कर रहे हैं, मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा, आप पर्सनली, मेरा नंबर सबके पास है ही, मुझे एसएमएस या व्हाट्सअप कर दीजिए, आपको कौन सा समय आपको सुविधाजनक लगेगा हरि कथा सुनने के लिए और कौन सा समय आपको जपा करने के लिए आपको सबसे उत्तम लगा, लगेगा। क्योंकि देखिए, सब जितने भी श्रवण कर रहे हैं इस वक्त, सब लोग अलग अलग कार्य कर रहे हैं। कोई गृहस्थी औरतें हैं, कई जो हैं आईवेस बॉयज हैं, कई बाहर काम करने वाले प्रभु जी हैं, तो सबका टाइमिंग अलग है। तो आप लोग अपने तरफ से बेस्ट टाइमिंग बता दीजिए। और क्या करूंगा मैं, जो भी सब लोगों ने अपना टाइमिंग दिया है मैं उस सबको नोट करके ऐसा टाइमिंग निकालूंगा जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोग श्रवण कर सकें और ज्यादा से ज्यादा लोग मिलके जपा कर सकें। तो सभी भक्तों के लिए एक होमवर्क मान लीजिए आप लोग, आप लोग को मुझे बताना है जपा के लिए सबसे बेस्ट टाइमिंग क्या है आपके लिए, जो हम लॉकडाउन बंद होने के बाद भी जो है हम हमेशा ये कंटिन्यू कर सकें जो है हरि नाम सब भक्तों के संग में। और दूसरा, हरि कथा भी बहुत महत्वपूर्ण है। अभी हम सुन रहे हैं इस श्लोक में कि पिछले श्लोक में सुना कि जो है ब्रह्म हत्या से भी बच जाते हैं, और इस श्लोक में तो आठ जो है हमें वर दिया गया है, जिसमें एक वर ये भी है कि हम भगवत धाम चले जाएंगे और जब तक इस भौतिक जगत में रहेंगे हमें धन मिलेगा, हमें ऐश्वर्य मिलेगा, इंद्रियों में शक्ति बनी रहेगी और वर्धनम ये सब बढ़ेगा। तो हम ये नहीं चाहते कि ये रुके अभी, हम चाहते हैं सभी भक्तों के जीवन में उनको जो है असाधारण योग्यता मिले, धन मिले, हाँ, यश मिले, दीर्घायु मिले, सब मिलता रहे, आपको भी मुझे भी। तो उसके लिए हमें ये भागवतम कंटिन्यू करते रहना पड़ेगा। तो रात का समय, शाम का समय, सुबह का समय, कौन सा समय बेस्ट रहेगा भागवतम के लिए और कौन सा समय बेस्ट रहेगा जपा के लिए। और आप ड्यूरेशन भी दे सकते हैं, आधा घंटा, पौना घंटा, एक घंटा, वो आपके ऊपर है। आप अपना टाइमिंग बता दीजिए। और जपा के लिए बेस्ट टाइमिंग कितना लगेगा, एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा। आप सब जो है होमवर्क मान के, सोच समझ के, चर्चा करके जो है ये सोच के करिए कि भाई मैं ऑफिस जाना लगूंगा, हाँ, तो मैं कौन से टाइमिंग पे जो है श्रवण कर सकता हूँ, जपा कर सकता हूँ। तो जरूर मुझे व्हाट्सअप करिएगा या एसएमएस भी कर सकते हैं अपने नाम के साथ। तो फिर मैं जो है इसके ऊपर अभी से काम करेंगे तो शायद लगता है दो तीन दिन चार दिन लगेगा, सब भक्त मुझे देंगे मैसेज, या आज ही दे दे तो और भी उत्तम रहेगा। तो उसके बाद मैं जो है विचार विमर्श करके आप लोग को बाद में अनाउंसमेंट करूंगा। तो पहला यहाँ प्रभुपाद जी बता रहे हैं अड़तीस श्लोक में, जो भक्त होते हैं वो भगवान की कथा की तरफ जो है वो पूरी तरह से आकर्षित रहते हैं। और भक्त जो है हो सकता है कभी बहुत ज्यादा तपस्या नहीं करें अपने जीवन में, लेकिन भक्ति करने के कारण, और भक्ति में विशेष रूप से प्रभुपाद लिख रहे हैं भगवान की हरि कथा सुन रहे हैं, तो हरि कथा सुनने से उनको अनगिनत जो है फायदे होंगे। तो यहाँ पे बोल रहे हैं क्या अनगिनत फायदे होंगे, धन मिलेगा, उनका जीवन लंबा होगा, उनको यश मिलेगा। और प्रभुपाद लिख रहे हैं और उनके जीवन में जो भी इच्छाएं हैं वो सब पूरी होंगी। And other desirable aims of life. ये तात्पर्य आप लोग पढ़ लीजिएगा, अड़तीसवां श्लोक हमने इतने दिनों से हम वरदेव की कथा कर रहे हैं, ये अड़तीसवें श्लोक में पूरा वर दिया गया है कि ये सब कथा हम कर रहे हैं, सुन रहे हैं, उसका क्या फल है।
धन मिलेगा, आपको यश मिलेगा, दीर्घायु मिलेगा और आपके जीवन में जो इच्छा है वो भी पूरी होगी। फिर बोलते हैं अगर कोई जो है भागवतम सुनता रहेगा जो भगवान की लीलाओं से भरा हुआ है, तो जीवन के अंत में वो भगवत धाम भी पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है if one continues to hear the pastimes of Lord to end of his life, तो हमें जीवन पर्यंत सुनना है। तो क्या हमें करना है? बस समय निकाल के बैठना है जब हरि कथा हो रही है। मैं बोलने के लिए तैयार हूं, आप लोग सुनने के लिए तैयार रहिए। तो बोलने और सुनने वाले इस भागवतम के श्लोक के हिसाब से कहाँ जाएंगे? भगवत धाम। तो प्रभुपाद लिखते हैं कि जो सुनने वाले, कथा सुनने वाले हैं, वो उनको दोनों फायदा होता है। दोनों फायदा होता है मतलब भगवत धाम तो जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन जब तक वो भौतिक जीवन में रह रहे हैं, इस भौतिक जगत में रह रहे हैं, तो उनको सब तरह का लाभ मिलेगा। तो देखिए ये हरि कथा का शक्ति है। आप हरि कथा से जुड़े रहेंगे तो अंत में तो भगवत धाम जाएंगे ही जाएंगे, और जीवन में आपको किसी चीज की कमी नहीं रहेगी, सब चीज आपको पूरी तरह से प्रचुर मात्रा में प्राप्त होगा। ये प्रभुपाद जी बता रहे हैं यहाँ। अभी हमें क्या चाहिए? हरि नाम से, हरि कथा से जुड़, जुड़े रहना। हरि नाम नहीं, हरि कथा बोल रहे हैं यहाँ। तो हरि कथा से कैसे जुड़ना है वो आपको और हमको विचार करना है। तो मैं तो अपने तरफ से कोशिश कर रहा हूं, इतने महीनों से चल रहा है, और मेरा तो इच्छा है जीवन काल के अंतिम समय तक हम हरि कथा करते रहें। तो आप लोगों का योगदान चाहिए, क्योंकि आप लोग श्रवण करेंगे तो मैं कथा कर पाऊंगा। तो आप लोग सोचिए सबसे उत्तम समय क्या रहेगा लॉकडाउन के बाद, भले ही आधा घंटे का ही समय क्यों ना हो, तो वो हम कर, चर्चा करेंगे इसके ऊपर। और तो लोगों का जैसे जैसे आ, मैसेज आता रहेगा, तो विशुद्ध सत्व बहुत उत्साहित हैं, प्रवचन के साथ से ही उन्होंने मैसेज मुझे दे दिया है। तो ऐसे ही उत्साह दिखाइए, आप लोग सब भी मैसेज दीजिए। तो उसके बाद हम लोग हो सकता है प्रवचन में मैं आप लोग से चर्चा करूं और फिर सबके विचार आने के साथ बैक एंड फोर्थ हम लोग का डिस्कशन होने के बाद हम एक टाइमिंग फाइनल करेंगे। तो आगे बता रहे हैं यहाँ the beginning of devotional service. देखिए प्रभुपाद बहुत मुख्य चीज बता रहे हैं, ये मेरे को सबसे उत्तम लगा। प्रभुपाद बोले, बोल रहे हैं भक्ति, the beginning of devotional service, भक्ति कैसे प्रारंभ होता है? To spare some time to listen to Srimad Bhagavatam from the right source. देखिए कितनी अच्छी बात बोली है प्रभुपाद ने। प्रभुपाद बोल रहे हैं किसी की भक्ति शुरू करनी है तो क्या करना चाहिए? उसको बोलना चाहिए कि सिर्फ कुछ समय निकाल के आप जुड़ो। ये मत बोलो सवा घंटे का प्रवचन है, हाँ, कि ये मत बोलो सवा घंटे का प्रवचन है, उनको ये बोलिए कि आप अपने हिसाब से पंद्रह मिनट कभी भी जुड़ जाइए, शुरुआत में, बीच में, अंत में सिर्फ पंद्रह मिनट दीजिए। प्रभुपाद बता रहे हैं अगर किसी की भक्ति प्रारंभ करनी है तो उसको सिर्फ कुछ समय निकाल के भागवतम से जुड़ा दीजिए बस। तो हम लोग ये कथा कर ही रहे हैं, अगर आपके दोस्त हैं, कोई दूसरे भक्त हैं, उनको बोलिए ज्यादा समय नहीं है, कोई बात नहीं, पंद्रह मिनट जुड़ो। तो थोड़ा भी समय निकाल के जुड़ जाएंगे तो पूरी उनकी जीवन सार्थकता की ओर वो निकल पड़ेंगे। तो वही चीज बता रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु ने पांच चीजों को महत्वपूर्णता दी गई है जिससे जीवन सार्थक होता है और भक्ति में, जिसमें बोलते हैं <clears throat> साधु संग, नाम कीर्तन, भागवत श्रवण, मथुरावास, श्री मूर्तिरा श्रद्धाय सेवन। तो ये पांच चीजों के बारे में बताया गया है, भक्तों की सेवा, भगवान का नाम जप और श्रीमद् भागवतम की कथा। तो ये देखिए, रोज श्रीमद् भागवतम सुनने के लिए भागवत में भी बताया गया है नित्यम भागवत सेवा। नित्यम भागवत सेवा मतलब रोज भागवतम सुनना है, रोज भागवतम पढ़ना है। तो अभी ये हम आगे भी जो है, जब तक लॉकडाउन चल रहा है तब तक तो ये टाइमिंग यही रहेगा, लेकिन उसके बाद का टाइमिंग क्या है उसके लिए हम लोग मेहनत कर रहे हैं। तो ये जो है भागवतम सुनना, विग्रह की सेवा करना और धाम में रहना, तो ये जो पांच चीजें हैं, तो ये जो पांच चीजें हैं उससे करने से जो है हमारा जीवन सार्थक हो सकता है। तो उसमें से हम लोग देखिए, अगर आप देखें इस हमारे जो कार्यक्रम में हम तीन मुख्य चीज कर रहे हैं। भक्तों का संग हो रहा है क्योंकि हम संग में कथा सुन रहे हैं, हम लोग नाम जप करते हैं सुबह को, और तीसरा भागवत की सेवा कर रहे हैं। तो ये तीन हम पांच में से कर रहे हैं। अगर हम ये कंटिन्यू करते रहेंगे तो अगर हम ये कर पाए, चाहे कुछ भी आ जाए हमारे जीवन में, तो आप ये निश्चित समझ लीजिए कि निश्चित रूप से आप भगवत धाम जाएंगे। ये मेरा वाक्य नहीं है, ये प्रभुपाद जी का वाक्य है। तो साधु भक्तों का संग कर रहे हैं, हम नाम जप कर रहे हैं और हम भागवत सुन रहे हैं। तो ये तीन से जो है, फिर घर में किसी के विग्रह है वो सेवा कर लेंगे, हाँ, तो निश्चित रूप से हमारा पूरा जीवन सार्थक होगा। तो ये जो है ये उन्नीसवें श्लोक का जो है, उन्नीसवें अध्याय का ये अंत हुआ है इस आ, श्लोक के साथ। तो अभी हम कल बीसवें अध्याय पे प्रारंभ करेंगे। तो अभी हमने जर्नी होम पे चलते हैं, जहां राधानाथ महाराज जो है, रिचर्ड जी, हमारे गुरु महाराज का जो पुराना नाम था, तो वो भारत में आए हैं और बताया जाता है कि वो जो है इधर घूम रहे थे, कहाँ पे? चांदनी चौक में, दिल्ली में। तो चांदनी चौक में जब वो पहुंचे तो महाराज बोलते हैं कि मैं जो है मिडिल ईस्ट में जो है वहां पे जो है अफगानिस्तान और वहां सब घूम कर आया था और वहां पे पूरा रेगिस्तान ही रेगिस्तान था, लोग ही बहुत कम दिखते थे। और उसके बदले में जब मैं चांदनी चौक में पहुंचा दिल्ली में, ऐसा भीड़ था लोगों का, जैसे हमें मालूम है ना अपने मुंबई में कितना भीड़ रहता है, वैसे ही चांदनी चौक में भयंकर भीड़ था। तो बोलते वो भीड़ देख के महाराज बहुत प्रसन्न हो गए। महाराज बोले अरे अभी अच्छा लग रहा है मुझे इतना भीड़ भाड़ में। तभी वहां पे एक व्यक्ति आ गया और एकदम से महाराज का रास्ता रोक के बहुत सारे प्रश्न पूछने लग गया महाराज को। आपका नाम क्या है, आप कौन से देश से हैं, आपने क्या पढ़ाई की है, आप क्यों भारत में आए हो, आपने अपना देश क्यों छोड़ा। तो महाराज धीरे धीरे उसका जवाब दे रहे थे। तो जवाब देते समय अब देखिए ये जिस तरह से प्रश्न पूछ रहा है उससे देखिए अगर हम लोग समझने की कोशिश करें, महाराज जिस तरह से ये किताब लिखा है, महाराज ने पूरा वर्णन किया है, हमें समझना चाहिए सामने वाले का भाव क्या है जब हम उनसे बात कर रहे हैं तो, क्योंकि वो शब्दों में कुछ बोलता है पर उसका मन भी समझ में आता है जब वो शब्द बोल रहा है। तो जिस तरह से वो महाराज लिखते हैं कि उसने मेरा रास्ता रोका और ऐसे भयंकर रूप से प्रश्न पूछे, एक के पीछे एक के पीछे एक, तो वो समझ में आ रहा था इसके थोड़े मन में खोट है। और फिर उसने महाराज को बोला कि आप कुछ पिएंगे क्या? तो महाराज बोले हाँ ठीक है, क्योंकि महाराज तो भूखे प्यासे थे। तो वहां पे एक आदमी एक जो बताया जाता है home made cigarette, home made cigarette मतलब बीड़ी की बात कर रहे हैं, वो बीड़ी फूंक रहा था और बीड़ी फूंकते फूंकते जो है उसने अपना बीड़ी फेंक दिया और वो एक जो है हरे रंग का कुछ तो था जो पत्थर में घस रहा था और उसको घस के उसने एक पूरा उसका जो है मुरब्बा जैसा बना दिया और वो उसने पानी में डाल दिया और जो है बहुत जोर से हिलाया और फिर उसने ग्लास में डाल के दिया। तो उन्होंने जो महाराज को लेके गए थे वहां पे, उन्होंने बोला आप पियेंगे क्या? तो महाराज ने हाँ बोला, क्योंकि महाराज को लगा ये अच्छा होगा, दिखने में भी हरा रंग का लग रहा है। और महाराज को तो बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था कि ये थोड़ा जो है शराब जैसा कुछ होगा करके। तो उसने सामने से बोला ये शराब नहीं है, शरीर के लिए बहुत स्वस्थ है, आप पीजिए। तो महाराज ने एक ग्लास लिया, तो महाराज को इसका स्वाद समझ नहीं आया पर थोड़ा अच्छा लग रहा था। तो उसने पूछा आप और लोगे क्या? तो महाराज ने हाँ बोला। तो ऐसे करते करते चार ग्लास पिला दिया महाराज को। और फिर जो है उसने बोला कि जो है, तो महाराज बताते हैं कि ये भांग है, उसने बत, उस व्यक्ति ने उनको बताया। और जैसे ही कुछ समय हुआ, बोलते मेरा मन में, मेरे दिमाग में ऐसा धमाका जैसे होने लगा, बहुत सारे रंग दिखने लग गए, बहुत सारा ध्वनि सुनने लग गया और मेरा सर पूरी तरह से घूमने लग गया। यहाँ तक कि जितने भी लोग थे आसपास में वो लोग घूमने लग गए, मैं ऐसा लग रहा था वो लोग घूम रहे हैं। मेरा शरीर पूरा कांपने लगा और मैं पूरी तरह से पागल हो गया। महाराज बोलते हैं I was simply paranoid. और मैं लोगों में जा जाके जो है उनको जो है ठोकर मार रहा था और सब लोग मुझे देख रहे थे। तो मुझे क्या से मालूम है कि ये भांग है, ये इंटॉक्सिकेशन है। महाराज बोलते मुझे तो ये सब मालूम ही नहीं, मुझे तो लगा ये शरीर के लिए अच्छा, स्वास्थ्य के लिए है, इसलिए मैंने पी लिया। और फिर महाराज सोचते हैं कि मन में, अरे मैंने तो कसम खाया था काबुल, काबुल में, कंधार में, कि मैं कोई इंटॉक्सिकेशन नहीं लूंगा, नशा नहीं करूंगा, तो मैंने नियम तो तोड़ दिया, भले गलती से तोड़ दिया लेकिन टूट गया, मैंने तो कसम खाया था। और फिर बोलते हैं महाराज मैं गैया में, रिक्शा में, लोगों में जा जाके ठोकर खा रहा था। क्यों? क्योंकि मेरा सर पूरी तरह से घूम रहा था ये भांग के नशे में। और फिर बताया जाता है भांग के नशे में घूमते घूमते महाराज सोच रहे थे कोई तो रास्ते के अंत में पहुंचे, और महाराज लाल किले के पास पहुंच गए। तो लाल किला जो शाहजहां ने अपने लिए बनाया था, और वैसे इतने चक्कर के परिस्थिति में महाराज बोले वहां एक जगह झुंड था लोगों का, तो महाराज बोले मैं भी जरा उधर खड़ा हो गया, कम से कम कि लोगों के बीच में मैं गिरूं नहीं, और साइड में खड़ा होके क्या हो रहा है वो देख रहा था मैं। तो वहां पे एक बूढ़ा आदमी सफेद पगड़ी पहना हुआ जो है लकड़ी के बाम्बू के जो है लकड़ी पे जिसमें छेद था उसमें से ध्वनि कर रहा था। वो कौन था? सफेरा था। और ये डेढ़ फुट जो उसका जो वो था बांसुरी, तो उससे वो सर्प को साथ जो है ये कर रहा था। तो बताया जाता है उधर कम से कम एक डजन जो है डिब्बे थे, हाँ, लकड़ी के, और उसमें सब में सर्प थे। तो दूसरा व्यक्ति जो है एक एक ढक्कन खोल रहा था और उसमें एक एक सर्प बाहर निकल रहे थे, और सबके जो है जहरीले जीभ बाहर आ रहे थे, और सब लोग जो है देख के एकदम आकर्षित हो रहे थे, और सब लोग दूर भी रह रहे थे कि कैसे ये सर्प लोग जो हैं उसके ध्वनि पे नाच रहे थे। तो बताया जाता है <clears throat> कि उस जो दूसरा आदमी था जो काले कपड़े में था, उसने उस वक्त जो है एक बड़ा जो है बारह फीट का लंबा कोबरा सांप निकाला। तो जैसे बारह फीट लंबा कोबरा सांप निकाला तो जितने भी लोग देखने वाले थे सब पीछे हट गए। और महाराज बोले कि मैं अपना आंख झपकाऊं उससे पहले उसने ये जो सर्प है मेरे इर्द गिर्द फैला दिया।
और उसने, ये सर्प ने मुझे पूरी तरह से कस लिया और मानो ऐसा लग रहा था कि जो है उसने मुझे पूरी तरह से पकड़ लिया और उसका चेहरा मेरे चेहरे के सामने था और मेरे पे अभी भी नशा का असर खत्म नहीं हुआ था और ये सर्प का मुंह मेरे मुंह के सामने था और उसके सांस जो ले रहा था मुझे लग रहा था। और फिर बोलते हैं ये सर्प ने मेरे आंखों में देखा, मैंने उसके आंख में देखा और वो जीभ निकाल रहा था। तो मेरा हृदय ऐसा घबरा गया और तब ये सर्प ने और अपना जकड़ जो है तेज कर दिया, मतलब दबा दिया मुझे। तो <clears throat> बताया जाता है कि इस व्यक्ति ने जो है उसको बोला पचास रुपए दो। तो महाराज को तो समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि वो हिंदी में बोल रहा था। तो उस क्राउड में जो लोग थे उसमें से किसी ने इंग्लिश में बोला कि ये पचास रुपए मांग रहा है आपसे, तभी छुड़वाएगा आपको सांप से। महाराज ने बोला मेरे पास पैसा ही नहीं है। तो उस आदमी ने बोला तो तुम ऐसे ही रहोगे। तो सब लोग देख रहे थे कैसे विदेशी को जो है इसने सांप के सांप के फंदे में कैसे फंसा हुआ है। तो बोलते हैं महाराज आधा घंटे तक ही ऐसा चलता रहा, आधे घंटे तक मैं सांप के जो है चंगुल में था और ये मेरा पहला दिन है भारत में, और दांत के सर्प और जीभ दिख रहे थे मेरे को, सांप के पूरे दांत और जो जीभ है वो मेरे मुख के सामने थे। तो महाराज बोलते हैं इस जगह के लिए मैंने अपना जीवन जोखिम में दिया, मेरे माँ बाप मुझे इस अवस्था में देखेंगे तो बोलेंगे क्या करने आए हैं, तो मैं अभी इस परिस्थिति में क्या कर सकता था। एक तो नशा भांग का मेरे दिमाग में चढ़ा हुआ था, मेरे हाथ पैर पूरी तरह से इसने जकड़ लिए थे, मेरे पास पैसे नहीं थे। तब मैंने आंख बंद करके जो है फिर से वही किया जो मैं हमेशा करता था। मैंने भगवान को प्रार्थना किया और बोला भगवान अगर आप चाहते हो कि मैं आपकी सेवा करूं या आपके किसी कार्य में लगूं तो मुझे इस परिस्थिति से बाहर निकालें। देखिए महाराज ने कितना जोखिम लिया है। हो सकता था कि वहां पे वो सर्प काट भी देता था, महाराज का मृत्यु भी हो सकता था। पहले भी हमने कितनी बार देखा है कंधार में वो डाकू लोग मारना चाहते थे महाराज को। तो कितनी बार महाराज ने अपना जीवन जोखिम किया है भगवान को जानने के लिए। लेकिन महाराज बोलते हैं जैसी मैंने प्रार्थना की आंख बंद करके तो मुझे एक शांति थोड़ा सा मिला। और उसी वक्त बताया जाता है एक आदमी जप करते हुए वहां पर आया और उसने उस आदमी के साथ जो है मोल भाव करके पचास रुपए की जगह दस रुपया दिया और महाराज का सर्प हाथ से उनके शरीर से निकलवा दिया। तो बता महाराज बताते हैं कि मैंने उसको धन्यवाद किया और मैं वहां से निकल गया आगे। तो अभी आगे क्या होता है महाराज के साथ भारत में वो हम कल चर्चा करेंगे शाम के चार बजे के सत्र में। पर तब तक मेरा रिक्वेस्ट है सभी भक्तों से, अगर हो सके तो आज रात तक अपना टाइमिंग मुझे भेजिए जपा का और भागवतम का, तो बहुत अच्छा रहेगा।
हरे कृष्ण प्रभु हरे कृष्ण प्रभु
बहुत बहुत धन्यवाद सभी भक्तों का। हरे कृष्ण।
हरे।